ऐसा पहली बार है कि भारत में विकसित ऐसी प्रणाली को दुनिया के सबसे तेज दस सुपर कंप्यूटरों में शुमार किया गया है। इस्पात और ऑटोमोबाइल क्षेत्र में दुनिया भर में अपनी धाक जमा चुके टाटा ने ह्यूलेट पैकर्ड की मदद से यह अनूठी उपलब्धि हासिल की है। अमेरिका के रेनो शहर में कंप्यूटर गणना, नेटवर्किंग, स्टोरेज और विश्लेषण पर आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में घोषित शीर्ष 500 सुपर कंप्यूटरों की सूची में टीसीएस को ये प्रतिष्ठित स्थान हासिल हुआ। समाचार एजेंसियों के अनुसार कंपनी ने इस नए सुपर कंप्यूटर को एका नाम दिया है। एका संस्कृत शब्द है और जिसका अर्थ है नंबर एक। इस सुपर कंप्यूटर से ऐसे क्षेत्रों में मदद मिलेगी जहां चंद सेकंडों में ही खरबों गणनाएं करनी होती हैं। मौसम अनुमान, दवाओं की खोज और फाइनेंशियल मॉडलिंग जैसे क्षेत्रों में हम इसका इस्तेमाल करेंगे। ये सुपर कंप्यूटर टाटा की पुणे स्थित कंप्यूटेशनल रिसर्च लेबोरेटरीज यानी सीआरएल में तैयार किया गया। इस सुपर कंप्यूटर के विकसित होने से भारत में वैज्ञानिक अनुसंधानों में तेजी आने की उम्मीद है। ये विश्व का चौथा सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है और यह एक सेकंड में 117.9 खरब गणना कर सकता है। सेना और शोध कार्यों में फायदा। समाचार एजेंसियों के अनुसार इस सुपर कंप्यूटरों का इस्तेमाल मुख्य रूप से विश्वविद्यालयों, सेना और विज्ञान शोध प्रयोगशालाओं में किया जा सकता है। ये कंप्यूटर क्वांटम फिजिक्स की गणना, मौसम एवं जलवायु संबंधी रिसर्च, रासायनिक तत्वों के अध्ययन और परमाणु हथियारों और विमानों के निर्माण में काफ़ी सहायक होते हैं। टीसीएस के प्रमुख एस रामादुरई ने कहा, इस सुपर कंप्यूटर से ऐसे क्षेत्रों में मदद मिलेगी जहां चंद सेकंडों में ही खरबों गणनाएं करनी होती हैं। उन्होंने कहा, मौसम अनुमान, दवाओं की खोज और फाइनेंशियल मॉडलिंग जैसे क्षेत्रों में हम इसका इस्तेमाल करेंगे।